हेलो स्टूडेंट्स, आपका मेरे चैनल SMART STUDY में स्वागत है। स्टूडेंट्स, आज हम शिक्षा निदेशालय की तरफ से दी जाने वाली कार्यपत्रक नंबर 36 करेंगे, जो कि class 8 की है और विषय है हिंदी व्याकरण भाग 7। ये worksheet 16 फरवरी 2021 की है। तो आइए शुरू करते हैं आज की worksheet. worksheet शुरू करने से पहले प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो आइए देखते हैं आज की worksheet. प्यारे बच्चों, आप जानते हैं कि संज्ञा या सर्वनाम के जिस रूप में वाक्य दूसरे शब्दों के साथ अपना संबंध ज्ञात होता है उसे कारक कहते हैं। कारक के 8 भेद होते हैं। तो बेटा देखो, शब्दों को जोड़ने के लिए जिन दूसरे शब्दों के साथ संबंध बनाया जाता है तो उन्हें कारक कहा जाता है। जैसे कि हम कोई भी वाक्य बोलते हैं तो उसमें हमने ने, को, से ये शब्द यूज़ करते हैं, तो ये शब्द क्या होते हैं? ये सब शब्द होते हैं कारक। जैसे कि कारक का नाम और कारक का चिन्ह है, जैसे कि कर्ता, कर्ता के लिए देखो इसकी एक लय होती है, इस तरह से हम, हम इसी तरह से याद किया करते थे। कर्ता ने, कर्म को, करण से, संप्रदान के लिए, आपादान से, अधिकरण में पर, संबंध का के की, संबोधन हे अरे। तो आप भी ऐसा ही याद होगा अगर आप ऐसे ही याद कर लेते हैं तो। देखो कर्ता ने, जब कर्ता कब यूज किया जाता है? ने, कर्म को, करण से, संप्रदान के लिए को, अपादान से, अलगाव दूर होने के लिए, और यहाँ पे द्वारा के लिए, अधिकरण में पर, संबंध का के की, संबोधन हे अरे। तो ये कुछ कारक होते हैं। देखो क्या दिया जाता है आपको, ये कारक दे दिए जाएंगे और इनका आप कारक का नाम पूछा जाएगा कि कौन सा कारक है, कर्ता का नाम बताइए, कर्ता है कौन सा है। तो आपको ये जो, अ, 8 कारक हैं ये आपको इसी तरह याद करने होंगे। कर्ता ने, मेरे साथ साथ बोलिए, कर्ता ने, कर्म को, करण से, संप्रदान के लिए, अपादान से, अधिकरण में पर, संबंध काके की और संबोधन हे अरे। तो इसके अंदर देखो करण, ये देखो आप देखेंगे कि से यहाँ पर 2 बार आया है, तो कैसे पहचानेंगे कि से कौन सा है? यहाँ पे से जो है 2 बार आया है। तो देखो जब द्वारा के मैंने, मैंने इससे ये काम किया तो इससे ये काम किया तब कौन सा हो जाएगा वो करण, मतलब जहाँ पे हेल्प ली जा रही है, इससे ऐसे हुआ के द्वारा ऐसा हुआ। और जब अलग किया जा रहा है, राम ने राम से पानी या नदी से पानी अलग कर दिया, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा अपादान। जब अलग किया जाए तो अपादान और द्वारा काम किया जाए तो वो क्या हो जाएगा करण। ठीक है, तो अब जब क्वेश्चंस करेंगे तो हम इसे अच्छे से समझेंगे। देखो यहाँ पे कुछ क्वेश्चन दिए गए हैं कि निम्नलिखित वाक्यों में रेखांकित शब्द में कौन सा कारक है। तो हमें बताना है श्याम की पत्नी मेरी बहन है, वह आगरा से बस आया, अरे तुमने यह गिलास तोड़ दिया, सीता ने सुंदर गीत गाया, पेड़ से फल गिरते हैं। तो यहाँ पे कौन सा कारक है हमें ये बताना है। तो आइए करते हैं इसे सोल्व। तो आइए करते हैं। देखिए बेटा, श्याम की पत्नी मेरी बहन है, तो देखो यहाँ पे की आया है, तो की किस में आता है? की आता है संबंध कारक में। तो आपको क्या करना है, रेखांकित जो शब्द है उसमें से कारक देखना है। तो श्याम की पत्नी मेरी बहन है, तो की कब आएगा? संबंध कारक में। उसके बाद देखिए वह आगरा से बस लाया, तो बस कहाँ से, से आया, यहाँ पे से क्या है, कारक है, तो कौन सा है, अपादान। और अपादान का हम कब अलग यूज करते हैं, जब अलग किया जाता है कि वह आगरा से बस लाया, ठीक है। उसके बाद देखिए नेक्स्ट है, अरे तुमने यह गिलास तोड़ दिया, अरे तुमने यह गिलास तोड़ दिया, तो अरे का कब यूज कर रहे थे हम, संबोधन, संबोधन कारक में। अरे का यूज कब किया जाता है, संबोधन कारक के अंदर अरे का यूज किया जाता है। उसके बाद सीता ने सुंदर गीत गाया, तो ने यहाँ पे आया, देखो सीता ने सुंदर गीत गाया, तो ने किसके लिए आएगा, कर्ता ने, कर्ता ने कर्म, जहां देखो कर्ता ने, तो ने जहां पे आएगा वो कर्ता कारक होगा, कर्म से है ना, तो ये कर्ता ने कर्म को करण से, इस तरह से, ठीक है। तो सीता ने, तो ये कौन सा कारक हो गया, कर्ता ने, ये हो गया कर्ता कारक। उसके बाद पेड़ से फल गिरते हैं, पेड़ से फल गिरते हैं, तो ये कौन सा हो जाएगा, अपादान कारक। ये कौन सा कारक हो जाएगा, अपादान कारक। तो इसी तरह ध्यान से आप करेंगे, ठीक है। अब हम करते हैं question number two. Question number second देखते हैं, निम्न रिक्त स्थानों की पूर्ति उचित परसर्ग कारक चिन्ह द्वारा कीजिए। तो यहाँ पे उचित कारक लगाने हैं, जैसे माँ ने सौरभ को बहुत डांटा, कबूतर डाल पर बैठा है, पत्ता पेड़ से गिर गया, पिता ने बालक को पुस्तक से समझाया, सामान कमरे में रख दो या कमरे में रख दो। तो देखो यहाँ पे क्या हुआ, ये कारक, तो आपको यहाँ पे कारक लिखने की कौन से कारक, किन कारक का यहाँ पर यूज होगा। तो आइए करते हैं इसका आंसर हम। तो देखिए किस तरह से होगा बेटा, माँ ने सौरभ को बहुत डांटा, कबूतर डाल पर बैठा है, पत्ता पेड़ से गिर गया, पिता ने बालक को पुस्तक से समझाया, सामान कमरे में रख दो, ठीक है। इस तरह से बेटा क्या कहा गया है, देखो कुछ सेंटेंस है, आपको यहाँ पे कारक लगाना है, ठीक है। तो ये question number two. Question number three में क्या है, दिए गए कारक चिन्हों में एक एक वाक्य बनाकर लिखिए। तो कुछ कारक चिन्ह दिए गए हैं जिससे क्या करना है, आपको वाक्य बनाना है। तो आइए करते हैं इसे सोल्व। देखो कैसे किस तरह से होगा बेटा, यहाँ पर देखिए सबसे पहले क्या है, के लिए का आपको क्या करना है, वाक्य बनाने हैं। के लिए के आपके लिए क्या बनाने हैं, वाक्य। राम मेरे लिए उपहार लाया, तो के लिए मतलब मेरे के अंदर ही साउंड आ जाएगी इसकी ना, तो राम मेरे लिए उपहार लाया। की, की द्वारा यह सुरेश की बहन है, क्या आंसर हो जाएगा इसका, यह सुरेश की बहन है। के द्वारा पत्र को कलम द्वारा लिखा गया है, पत्र को कलम द्वारा लिखा गया है। को मैंने पौधों को पानी दिया। क्या देखो कुछ भी आप, जरूरी नहीं है कि यही वाक्य बनाए, आप कोई भी वाक्य यहाँ पर बना सकते हैं। मैंने पौधों को पानी दिया। से बच्चे गाड़ियों से खेल रहे हैं या खिलौनों से खेल रहे हैं, आप ये भी लिख सकते हैं। गाड़ियाँ जो होती हैं मतलब खेलने वाली खिलौनियाँ, खिलौने कर दो, है ना, जो आपको ठीक लगता है। बच्चे खिलौनों से खेल रहे हैं। का यह नरेश का भाई है, यह नरेश का घर है, मतलब ऐसा कुछ भी सेंटेंस आप यहाँ पे बना सकते हैं। यह हरीश का घर है, यह राम का घर है, कुछ भी आप यहाँ सेंटेंस बना सकते हैं। बेटा अपने वर्डों को यूज़, वर्ड्स सॉरी वर्ड्स को यूज़ कीजिए, यहाँ पे अपने शब्दों को यूज़ कीजिए, आप सिर्फ यहाँ से समझिए किस तरह से बनाना है। तो बेटा आज की जो worksheet है वो कंप्लीट होती है। worksheet कंप्लीट करके अपने टीचर से चेक कराइए और प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you students.